हेलो दोस्तों, नमस्कार। आपका स्वागत है National Sky के न्यू क्लास में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको किसी भी संख्या का स्क्वायर चुटकियों में कैसे निकालें वो बताने जा रहा हूँ। आपने बहुत से टिप्स और ट्रिक को देखे होंगे, आप यूट्यूब पे बहुत सा ऐसा पड़ा हुआ है और बहुत से स्टूडेंट खुद से भी ट्रिक निकालते हैं, तो वो सही है। लेकिन मैं आपको एक आज ऐसा ट्रिक बताने जा रहा हूँ जो कि आपका समय भी कम लेगा और आप तुरंत किसी भी संख्या का स्क्वायर निकाल सकते हैं। अगर आप भी square trick जानना चाहते हो तो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखते रहिए। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं इंजीनियर दिनकर चंद्रवंशी। चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं बिना टाइम को वेस्ट किए। दोस्तों, पहले तो आप लोग को एक अंक का स्क्वायर आपको याद होनी चाहिए इसके लिए। जैसे कि आ, आपको तो एक अंक का वैसे हर एक स्टूडेंट को नॉर्मल सी बात है, ये तो याद होगी ही। जैसे कि आठ का स्क्वायर की बात करें तो चौंसठ होता है, ये सभी को याद ही होगा। नौ का स्क्वायर की बात करें तो इक्यासी होता है, ये जो है नॉर्मल सी बात है, ये सबको याद रहता है एक अंक का स्क्वायर। सात की बात करें तो उनचास फोर्टी नाइन होता है। ऐसे ही छः की बात करें तो छत्तीस होता है। तो ये तो याद होगा ही। अब चलिए मेन ट्रिक के ऊपर चलते हैं बिना समय को वेस्ट किए, और आप आपको भी बहुत मज़ा आएगा इस ट्रिक को जान के। देखिए, ट्रिक ये है कि जैसे कि पहले हम लोग बारह से शुरू करते हैं। बारह आप लोग को अच्छे से समझ में आएगा। जैसे कि बारह का स्क्वायर, ये तो नॉर्मल सी बात है, जो भी स्टूडेंट कंपटीशन की तैयारी करते हैं उनको तो याद होगा ही। एक सौ चौवालीस होता है, ये नॉर्मल सी बात है, आम सी बात है, ये सभी को पता होगा। बारह का स्क्वायर एक सौ चौवालीस होता है। तो अब चलिए, ये तो समझे, ये ये याद होगा। अब चलिए अपने मेन ट्रिक के ऊपर चलते हैं कि इसको किस तरीके से जो है हम आ, कर सकते हैं, सॉल्व कर सकते हैं। ट्रिक कैसे हम लगाएंगे, चलिए देखिए। पहले जो है हमें जिस संख्या का स्क्वायर करना है उसको इस तरीके से लिखना है और कोष्ठ के अंदर करके ऊपर स्क्वायर। ये तो नॉर्मल सी बात है, ऐसे तो स्क्वायर करते ही हैं। अब देखिए इसमें करना क्या है, जो राइट साइड जो आ, संख्या रहेगा, जैसे यहाँ की राइट साइड में जो है दो दिया हुआ है, कोष्ठ के अंदर राइट साइड में दो दिया हुआ है, तो इस दो का स्क्वायर करना है। दो का स्क्वायर कीजिए, कितना आया चार, तो यहाँ चार लिख दिए। अब देखिए अब क्या करना है, इस एक और दो ये दोनों का मल्टीप्लिकेशन करना, मतलब गुना करना है। कितना हुआ, एक गुना दो, और इस दोनों का जो दो संख्या रहेगा इसके गुणनफल के साथ अपने मन से हमें दो से गुना कर देना है। तो कितना हुआ, एक गुना दो गुना दो इजकल टू फोर, तो यहाँ चार हमें लिख देना है, ठीक है। अब देखिए अब जो है लेफ्ट साइड ये जो लेफ़्ट साइड रहेगा कोष्ठ के अंदर में बंद, इस लेफ़्ट में यहाँ क्या लिखा हुआ है, वन लिखा हुआ है। इस वन का Square हमको कर देना है, जो लेफ़्ट साइड में रहेगा इसका Square करना है और हमको जो है इसका Square वन का Square क्या होगा, वन होगा। तो सॉरी वन का Square वन होगा। तो मेरा आंसर आ गया 144। मैं आपको समझा रहा हूँ इसीलिए कि ये समय लग रहा है, बाकी आप इसका प्रैक्टिस करोगे तो ये तुरंत आप मन में ही इसको सॉल्व कर सकते हैं। अब आप कहोगे कि सर ये तो नॉर्मल सी बात है, इसको तो हम सॉल्व कर लिए। अब जो है अगर इससे बड़ा संख्या आ गया, जैसे 88 आ गया, 99 आ गया, 77 आ गया, 73 आ गया, 72 आ गया, तो उसको कैसे करेंगे? तो चलिए उसको भी जानते हैं जिसमें कि हासिल कैरी बच जाता है। चलिए उसको भी पहले कर लेते हैं ताकि आपका जो है कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर हो जाए। इसको समझिए, आराम से समझिए, क्योंकि ये जो है इम्पोर्टेंट है आपके ग्रुप डी रेलवे के एग्ज़ाम में जो है अक्सर इस तरीके का क्वेश्चन को पूछा जाता है। और ग्रुप डी ही नहीं, यहाँ तक कि रेलवे का हुआ कोई भी एग्ज़ाम, ssc का, एमटीएस हुआ, बहुत से एग्ज़ाम में जो है Square से डायरेक्ट ऐसा क्वेश्चन रहता है। इसीलिए कि आपको इसमें फोकस ज़रूर करना। और अगर आप इस ट्रिक को जान जाते हो तो आपका जो है क्वेश्चन को सॉल्व करने में किसी भी संख्या को उतना समय आपको नहीं लगेगा, तुरंत उसका आप Square चुटकियों में निकाल सकते हैं। जैसे देखिए अगला ले लेते हैं सेवेंटी थ्री, सेवेंटी थ्री का जैसे हमको Square करना है तो हम क्या बताए थे आपको, आ, आपको बताए थे, आपको अभी याद होगा कि राइट साइड हमको जो है इस प्रोसेस को राइट साइड से करना है, यानी कि दायां तरफ से करते जाना है। यहाँ देखिए यहाँ क्या हुआ, क्या दिया हुआ है, तीन दिया हुआ है, तीन, तो तीन का Square करेंगे, मन ही मन करिए, तीन का Square तीन तिया नौ, थ्री इंटू थ्री Square का मतलब किसी भी संख्या का खुद में खुद से गुणनफल, यानी उसी संख्या को दो बार गुना करना है। तो तीन तिया नौ, नौ लिख दिए यहाँ पर हम, ये तो आसान सी बात हो गई। अब चलिए यहाँ देखिए सात और तीन का अपने एक दूसरे के साथ गुना कीजिए, सात तिया इक्कीस, ठीक है, सात तिया इक्कीस। अब इक्कीस के साथ दो गुना कीजिए, इस दो को अपने मन से दो को गुना करना है, सात तिया इक्कीस, इक्कीस दूनी बयालीस। अब देखिए आप कहोगे सर यहाँ तो दो अंक आ गया, तो क्या इस दोनों अंक को यहाँ लिख देना है? तो हम कहेंगे नहीं। आपको देखिए क्या करना है, यही मैन है, यहाँ आपको जो आ, राइट साइड में जो संख्या आएगा उसको यहाँ लिख देना है। तो यहाँ हम टू लिख देते हैं। अब कैरी जो है इस साइड के संख्या को इसको आपको हासिल में रखना है, कैरी में रखना है। अब देखिए चार बच गया हमको कैरी। अब देखिए अब हम आपको क्या बताए थे कि जो जो है लेफ़्ट साइड में रहेगा, बायां साइड में रहेगा कोष्ठ के अंदर, उसका Square कीजिए मन ही मन, सात सते उनचास यानी फोर्टी नाइन। और फोर्टी नाइन में चार को अगर अब इस ये चार जो कैरी बचा था इसको उसमें जोड़ दीजिए, ये आसान सी बात हो गई। तो इसको जोड़ने के बाद आता है फिफ्टी थ्री। तो इसको आप गुना करके भी देख लीजिए, इतना ही आंसर आएगा। सेम प्रोसेस आप जो है किसी भी संख्या का साथ कर सकते हैं। जैसे कि अगर उसमें जो है बस हासिल बचते जाए तो इसी तरीके से गुना करते जाइए, उसको हासिल को अगला संख्या में ऐड करते जाइए। ये मैं आपको समझा रहा हूँ, इसी लेके इतना लंबा आपको लग रहा होगा प्रोसेस। वैसे इस दो अंक की संख्या के लिए जो है बहुत से लोग एक सौ से कितना ज़्यादा है, कितना कम है, कैसे गुना करें, कैसे भाग करें, मतलब बहुत सा इसका लेंदी प्रोसेस है। आ, बहुत से स्टूडेंट खुद से भी इसका ट्रिक निकालते हैं कि पचपन गुना पचपन, निन्यानवे गुना निन्यानवे, ग्यारह गुना ग्यारह। तो आप उसके लिए बस दो अंक की संख्या के लिए इस ट्रिक का यूज कीजिए, ये बहुत ही आसान और नॉर्मल सा ट्रिक है। चलिए तो जैसे कि एक और समझ लेते हैं ताकि आपका जो है अच्छे से हर एक चीज़ क्लियर हो जाए। अब देखिए जैसे कि एट्टी टू बेरासी, बेरासी का Square करते हैं तो यहाँ देखिए हम करते हैं तो दो का Square, इस दो का Square करेंगे, दो दूनी चार लिख दिए। अब देखिए आठ और दो का क्या करना है, आप मन ही मन बोलते चलिए, आठ और दो का गुणनफल करना है, गुना करना है, आठ दूनी सोलह और सोलह में दो अपने मन से गुना कर देना है, आठ दूनी सोलह, सोलह दूनी बत्तीस, बत्तीस का दो हासिल बचा तीन, इस तीन को साइड में रखिए। अब देखिए जो लेफ्ट साइड में है कोष्ठ के अंदर बायां तरफ है उसका Square कीजिए, अठी अठी चौंसठ, चौंसठ तीन, चौंसठ तीन सड़सठ, चार तीन सात सड़सठ, ये आपका Square है। आप जो भी ट्रिक जानते हैं इससे आपको गुना करके निकालिए आप, या किसी भी तरीके से निकालिए, देखिए आपका आंसर इतना ही आएगा, एट्टी टू का Square. ये दो अंक की संख्या के लिए बहुत ही आसान से ट्रिक मैंने आपको बताया इस वीडियो में। इसी तरह की वीडियो को देखने के लिए National Sky चैनल को subscribe ज़रूर कीजिए। और हाँ, आप जो है कमेंट में जो है आप सिक्सटी फाइव पैंसठ का Square आप कमेंट करके बताइए, ताकि हम जान सके कि हम जो आपको बताए हैं ये मेरा मेहनत सफल हुआ या नहीं, आप समझ पाएँ या नहीं। आ, इसको आप कमेंट करके ज़रूर बताइए। और जो है इसी तरह के वीडियो को देखने के लिए, ट्रिक को देखने के लिए आप National Sky चैनल को subscribe ज़रूर कर लीजिए। अब मिलेंगे दोस्तों किसी और नए वीडियो में और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, नमस्कार।